दोस्तों स्वागत है आपका एडवांस कला में दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस कले उसके बाद बैल आइकन को भी जरूर दबाए ताकि नए नए वीडियो की नौटिफिकेशन आपको मिलती रह दोस्तों आज का जो वीडियो है बहुत यूसफूर और काम करें दोस्तों आज का जो वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज हमें कमेंट करके ज़रूर बताना तो चलिए दोस्तों वीडियो को श्टार्ट करते गए सबसे पहले हमें लेनी है अब हमें इसका इस्षर लेना है तेखिए इसको मैंने फॉर्ड कर ले अर यह पुरानी सोट्स मैंने ले ली है अब मैं इसे छोग से मार्क करूंगे कुछ इसतरीके से जेिए मैं और यहां हम elastic attach करेंगे उपर की और तो वहां पर मैं थोड़ा सा extra ले रही हूँ Elastic का हमें नाप लेना है और माल जिक की चक्या रख लेना है अब मैंने अस्तर को cut कर लिया है अब हमें सारी को भी four fold करना है देखे कुछ इस तरीके से मैंने fold किया है अब इसके उपर मैंने अस्तर रख दिया है और मैं इसको cut कर लिया है देखे मैंने cut कर लिया है अब हमें इसको फेला देना है और अस्तर और सारी को joint कर लेना है इसको इसके उपर हमें stitch कर लेनी है तो यह मैंने stitch कर दिया है अब हमें 26 by 30 नीचे के ऐसे दो पार्ट लेने है तो देखे ये मैंने नाप आपको बता दिया है अब हमें साड़े और अस्तर को अटेज करना है देखे उपर के और हमें स्टीच करना है नीचे हमें कुछ नहीं करना है तो मैंने ये दोनों पार्ट को स्टीच करके जोड दिया है अब हमें जो हमने पहले पार्ट कट किये थे उसको लेना है और कुछ इस तरीके से हमें ये पार्ट रखने है और हमें रफल्स ले लेनी है इस तरीके से प्लेटे लेनी है तो ये मैंने दोनों पार्ट में प्लेट कर लिए अब हमें कुछ इस तरीके से इसको रखना है और सेंटर में हमें स्टीच करना है इस तरीके अच्छे से रखके हमें स्टीच कर लेनी है तो यहां पर हमेरी स्टीच हो गई है अब हमें इलास्टिक लेनी है 18 इंचिस की अब 18 इचेज की हमें Elastic लेके इसको जोड़के Circle बना लेना है यह देखे मैंने इसको Circle बना दिया है अब जो हमने प्लाजो है वो हमें अंदर की और डालना है और उपर से इसको Fold करना है तो यह देखे अब Elastic हमें Attach करना है तो यहां पर हमें इस तरीके से Fold करके इसके उपर Speech करना है और Elastic को हमें खीचते जाना है और दोस्तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर ले तो चलिए दोस्तो यह हमारी Elastic हो रही है Ready इसमें हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है अब इसको हम सीधा कर देंगे और Elastic को खीचते हुए ले जाना है थाकि इसकी Finishing अच्छी आए और Elastic के उपर Stitch ना आए उसका हमें ध्यान रखना है तो देखे यह Elastic हमारी अच्छे से लग गई है और यह हमारा प्लाजो हो गया है Ready तो यह देखे ओल्ड सारी में से हमारा प्लाजो कितना प्यारा बन गया दोस्तो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज लाइक, शेयर और कमेंट जरू कीजेगा मिलते हैं तोस्तो नेक्स्ट वीडियो में सब तक के लिए बाई बाई